हेलो दोस्तों मेरे प्यारे बच्चों कैसे आपसे भी लोग आसा करते होंगे आपसे भी लोग बहुत बढ़े आउंगे तो स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल एस टेकनिक पर जहां पर बनाया जाता है आपके रिमार को इंटम साथ मतलब में क्यों माइन साथ ओके तो आप स्वागत है आज की नई क्लासमें नई क्लासका नाम है इमेज को लेंक के रूप में कैसे यह जोड़ते हैं यह सारी चीजे हमने पढ़ते और आज अपने को क्या पढ़ना है की जो लेंकgent हम arada tab text के रूफ में दे रहे थे वह एक इमेज को ऐसा लिंक कैसे यूज करें जैसे इमेज डालना तो हुमने सीख लिया कि HTML की वेब पेज में इमेज को कैसे करते हैं इमेज इंसर्ट करना सीख लिए इमेज पर बॉर्डर लगाना सीख लिए जिसके ऐसा देना सीख लिए एक लिए है इमेज के एक लिए इमेज के वेब पेज में इमेज कैसे लगा है अब इमेज कोई इमेज होती है उस पर हम जब क्लिक करते हैं उसे से रिलेटेड वेपेज खु़ी जाता है इमेज को उसने क्या किया है क्या किया हुआ है इमेज को ऐसा लिंक यूज किया हुआ है पर एक्जामपल जैसे मैं आपको दिखाना चाहूं तो हम पहले दिखा रहें आपको कि कैसे यह चीज है जैसे मैंने आपसे कहा कि मैंने यहां पर images डाली है ठीक है क्या डाली image of HTML HTML की image डाली पहुँचे अपन किसमें images अब देखो यह images खुल गए आपके साम में सारी यह सुरू नो ठीक है तो यह जितनी image डली हुई है यह सारी एक image link बने दिये है क्या है यह सारी हम किसी भी image पे click करेंगे तो हम उससे related website पहुंच जाएंगे जैसे मैंने बुला कि suppose that सर्टी आप क्या करो आप ऐसा करो कि इसको open करो ठीक है क्योंकि यह दिखा रहा है कि .s.tml है इसको सर open करो हम जैसे इस link पे क्या करेंगे देखो click करेंगे ठीक कि इसको इसके बैप पेज पहुंच गए तो उसने क्या किया था वहां पर यह लिंक को एज़ा क्या यूज किया हुआ हूआ है वह इमेज को इसने एज़ा लिंक यूज किया हुआ हूए पर कहा पर यहां पर यहां पर यहां पर यह सारी इमेज जैसाले लिंक है जैसे अधना ने इसको open पर किया क इसका सुमज में आरही हुआ यह तो यह जैसे है इस पजासी ओनें क्लिक तरुए घॉर पिचैसे मसम अ पर सब्रतिक क्लिक करेंगे बात समझना है कि मतलब क्या है कि हम अपनी इमेज को ऐसा लिंक कैसे यूज करें यह आज अपन को सीखना है ठीका डेली डेली नहीं नहीं चीज़ें सीखते जा रहे हो एक छोटी छोटी चीज दसी पार नहीं तो बात करते है कि इमेज को जो एजा लिंक बना लेज्ट तरिक अबही आपने टैस्ट लिंक बनाया था कल उसमा आपको बता था कि हो जा करते हैं यू होता है ये असके लिखत भी का यूर्ल लखते हैं कि लिखा सेने ने का अपर गमल हम यहां पर क्या लखते थे कोई text लिखते थे और टेक्स लिखने के बाद इसको कर देते भी किलोज या सलड़ों तो वाइं यूज इस syntax जो आपके सामने प्रदल से तो रहा है computer की मेरी स्क्रीन पर computer होता बता हो ये इस syntax का यूज किसमें करते थे अपन इस syntax का use हम एक text को जो हम यहां पर text लिख रहे हैं किस में यह और slash a के बीच में इसके a और slash a इनके बीच में हम जो भी text लिखते हैं वो as a link हमें अपने बैपेज के सो होता है और यह जो text है यह कौन सा बैपेज बैपेज का यूरल देट रहे हैं यह बस समझने आई क्या यह जो टेक्स है हमारा यह text कौन सा बैपेज उपन करेगा जिस बैपेज का यूरल हम यहां पर जाएंगे अब हमें क्या करना है हमने यह तो बिसकल भी सीख ली कि सर्थ हमैं सीखना क्या है हमैं सीखना है एक इमेज को ऐसा लिंक कैसे जिसकर है ना तो हैडिंग डालो जल्दी से अपने कापी पैन उठाके कॉपी उठाओ पैन उठाओ पैन से बढ़िया वाले ब्लेक पैन से हैडिंग डालो हम आउ टू यूज एन इमेज इज एज लिंक ठीक एक इमेज को एजा लिंक हम कैसे यूज करें हाउ टू यूज कैसे करें आखिर हम ये कैसे करें ठीक है एक शित्र को इमेज को एक लिंक की तरह उपियोग करना तो इस वेरी आसान बहुत सिंपल एट इस वेरी सिंपल तीक है कोई कठनाई वाली बात नहीं है हमें लिंक बनाना आता है कि नहीं पहले तो यह बताओ कर ना हमें लिंक बनाना आता है कैसे बनाते हैं हम लिंक यह टैक का यूज करते हैं यह टैक का यूज करके हम HRF में क्या करते हैं जिस भी वैप पेज को हमें ऐसा लिंक यूज करना है उस वैप पेज का हम दे देते हैं यहां पर URL और इसको कर देते हैं उसके बाद ही हम यहां क्या लेखते थे तो टेक्स आजा लिंक बन जाता है अगर हम यहाँ पे कोई इमेज डालने है तो वो ऐजा लिंक बन जाता है फुल मिलाके हमने आपको कल बताया था कि A और slash A के बीच में आप आग लूगर कछूरी डाल दे वो लिंक बन जाएगा तो यही दम है यह टैग में इतनी सकती है इनके बीच में जो पड़ेगा फुद लिंक बन जाएगा तो बस अपनको लिंक किसको बनाना था इमेज को इमेज को लिंक बनाना है तो यह हर एफ एक्वल टू वैब पेज यू आरल अच्छा अब आई, इमेज कैसे डालते हैं, बतो, इमेज, ट targeting का यूजकर करे, ओ, इमेज, टेक का यूजिए, इमेज, उसके बाद SRC डवल इन्वर्टीट कॉमा थे अंदर, इमेज का यूएरल, और सलेस, इमेज राविकनाइब, ओपिवेज का नाम और साथ में डॉट जे पी इजी ऑपिजी डबल इन्वर्टिट को माइट लो इमेज टेग जो होता है वो कैसा टैग होता है एक होता है ठीक है इसम को बखोलने की जरूरत इसको बंद करने की जरूरत नहीं है उसके बाद अपन ने एक होला आता तो एको तो बंद करना पड़े का विकॉज ए इस इंटेक्स इस सिंटेक्स का यूज करके हम एक इमेज को या एक चित्र को एजा लिंक यूज कर सकते कि यूज को एजा लिंक कैसे यूज करना होता है एक इमेज को यूज करने के लिए हम एक एलिमेंट का यूज करेंगे हर एफ में जिस बैप पेज को लिंक बनाना है उस बैप पेज का हम इसमें क्या लगाएंगे यूज लगाएंगे उसके बाद हम इमेज स्टोर से डालेंगे जिस इमेज को आप एजा लिंक बनाना चाहते हो उस इमेज का यूज डालो उस इमेज का सलैस में नाम डालो साथ में .jpg लगाओ jpg लगाने के बाद slash a से इसको बंद कर दो तो यहां गोर से देखो कि हमने आपको बताया था कि a और a और slash a के बीच में यह पूरा एक है टेग तो a और slash a के बीच में जो आएगा वो लिंक बन जाएगा इमेज बीच में आ गई यह यह लिंक बन जाएगी सब्सक्राइगी सब्सक्राइब तो दिक्कत नहीं समय में आ गया बिल्कुल अच्छे से ठीट तो यह तो हुई आपकी किसकी बात की एक इमेज को ऐसा लिंक कैसे बनाया जाए ठीक है तो एक फिर प्रोग्राम देख लेते हैं अब प्रोग्राम दिखत यह है कि हम इस पर कैसे चलए कि मैं अट दिखे लें कि इस पर है कुछ की इस उनलिए कि अग्टूब जिल देज़ए कि आप जीत नड़ यह अब़ु देना है अब भी लगई है झाल कि यार ज़र से पीटे आते भई कि अरे भॉस कर भी यह अरे भॉस कर भी यह अरे नहीं कि नहीं कि अरा इसका आपन को देखना एक्जाम्पल उसके लिए काम करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा हमें अपने बोल्ड को कंप्यूटर बनाना पड़ेगा कि अरे अरे पापा हम घर से एक कटोरा चाह पीके आए अरे में नहीं पीनिंग हमें अरे अरे हम घर से इतनी चाह पीके आए तो बहुत चाह हो जाती दने घर नहीं अरे अरे पाप अधर से तो हम बज़ देए तो यह तो ही किसकी बात यह हुई आपकी किसकी बात की एक इमेज को ऐसा लिंक कैसे यूज किया जाए अच्छा अब हमने आपको यह चीज़ और बताई थी किया थी कि कि जैसे अपन एक काम करते हैं क्या करते हैं जैसे यह अपन इस पर आपन ने लिखा अपनी तो यह फेवरेट वर्टाइड है कि इस पर जल्दी समझें आजाता है और क्लियर देखता है कि यह देखो सरकारी देखना यहां पर ध्यान से कि हमने जब इस पर ओपन किया यह इसी टैब में खुला कि नहीं खुला है ना ज्यान से देखना हमने इस पर ओपन किया यह उसी टैब में खुला जिस टैब में गूगल खुला था देखो थोड़ी सी ब्राइटनेस कम करते हैं अगर आपको नहीं देख रहा है तो नहीं द कि अब तो कहुंच बखे हैं देखो यह यह और थे लिए इसी टेप की अंदर खुलेगा अब अगर हमें इसको जैसे और सभी लोगों को सूचित किया जाता है तो जिन जिन का पहला एक्जाम 28 तारिक को वह अपने अपने अग्जाम का क्या करने है डाउनलोड कले अच्छा यूपी प्यास्सी की विटेंसी आ गई सब्सक्राइब करेंगे तो अभी एक खुला है हम इस पर करेंगे एक ओपन हो जाएगा देखो क्यों हुआ एक टैब तो खुला ही था आप न और जो नया हमने क्लिक किया वो नए टैब में खुला तो आपका जो बिंडो ओपन होता है यह दो टाइप से होता है एक उसी टैब में दूसरा एक नए टैब में तो उसी टैब में तो बाई डिफॉल्ट खुलता है क्या खु आप सीखनी नहीं है कि उसी टेब में कैसे खोले जट बाइड इफॉल टूसी में खुलता ठीक है लेकिन आपको अगर नए टेब में खोलना है क्या करना है नए टेब में खोलना है अपने बैप पेज को तो उसके लिए आपको ख्या करने पड़ेगी प्रोग्राम इन तो हैंदिंग डालो जल दी से हैंदिंग क्या डालने है अपन को हाव तो यूज हाव तो ओपन इस इन नीव बिंडो और टैब और टैब झाल झाल तो अगर एक question सा पोच करो यही आ जाए कि अपने वेब पेज को नए टैब में या नई विंडो में कैसे ओपन करें तो आप क्या लेखेंगे हैं अधिकतर समय जब हम इंटरनेट का ओप्योग करते हैं और जब हम किसी भी website को ओपन करते हैं तो हम देखते हैं कि बहुत सारी website साइड ऐसी होती है या बहुत सारे वेब पेज ऐसे होते हैं जो उसी टैब पर ओपन होते हैं लेकिन बहुत सारे वेब पेज ऐसे भी होते हैं जो उस टैब पर ओपन ना होके किसी नए टैब पर ओपन होते हैं नए दिनलों पर ओपन होते हैं ऐसा क्यों होता है मेरे designing स्यार करता है तो वो क्या करता है अगर उसे अफना बड़्यक्च किसी नए टैब में ओपना उसके लिए वो प्रोग्रामिंग में करता क्या है जहां पे भी अपनी प्रोग्रामिंग की क्या डालता है लिंक डालता है जैसे पर यूज करता है किसके बनने का इसके एक यूज करता है एक्टीबूट कीज करता है यह अचारीर टर गवेची का यूज का यूज डालेगा लेगा लेगा ऊपटेंगक वह यहां लेखेगा का यूर्व सुनारे डाल ऊप्वाद और अभी मतेक्स्ट वह टैक्स्ट देगा और यहाँ पे तर्गेट इब वाट तक से अफने बाव टार्गेट इब वानट तो ओपन अ बैपरेश इन नूट इन फिक एधनन वाट इस फेल्यू अफ वैल्यू फैंड वाट इस दा मींस फंट बैल्ली वैल्यू का मतलब क्या होगा जब हापने बैपेश को नए टर्ग में अपना चाह करता है वह अंडरन्ड को open हो जाता है तो यह थे wattage stml वो stml में एक लिंक को हम कैसे बनाते हैं एक लिंक को हम एजा लिंक कैसे यूज करते हैं और अपनी लिंक को हम एक नए टैब में कैसे open करते हैं तो इमेज से वो लिंक से यहाइपर फीन डिसमें तो पढ़ने थे एक टेक्स्ट को एजा कैसे बनाते हैं एक इमेज को एसे बनाते हैं और हम अपनी को यह अपने और आपका हईपल ऐसे एगा करते हैं तो यह यहुग आपका हाइपर लिंक का टॉपगburg एकवी सबते कैसे वनाई जैसे हम कोंची टेवल बना यहां पर लखेंगे एक सेल लूब है यहां पर लिखेंगे में हमारे नहीं पड़ा रहे हैं उसके बाद हमक्ल spawn क्या लखेंगे कि उनकी क्या है कि वालिफिकेशन क्या है वालीफिकेशन के बाद उनका जो है यह जो टेबल बनाई जाती है यह टेबल कैसे बनाई जाती है यह सीखेंगे अगली क्लास में तब तक अगर आपको लिंक और हाइपर लिंक की सारे टॉपिक समझ में आ गये हो तो वीडियों पर थमसब करते हैं मतलब ऐसे वाला बटन होगा और तक न कर दो ठीक है और जो च है आपके लिए टाइमिंग हम लोगों ने चेंज किया हुआ है ठीक है इसी वजाए से आपको यह वीडियो अब साम को भी प्रोवाइड हो रही है ठीक है तो हमने आपके लिए सोचा थोड़ा आप हमारे वारे से तब तक सभी को टाटा वाए बाए रादे रादे असलाव